हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ physics में चैप्टर थ्री स्टार्ट कर चुका था, जिसमें आज का टॉपिक है ओम के नियम का सत्यापन। हम ओम के नियम का प्यारे भाइयों व्याख्या एक पिछले वीडियो में हमने करा था, जिसमें आप लोगों ने ओम के नियम को समझा था और ओम के नियम की शर्तें। आज हम ओम के नियम से प्रतिरोध का सूत्र निकालेंगे, जो कि काफी इंपॉर्टेंट रहता है। और कई सारे बच्चों ने कहा कि सर क्या आप ओम के नियम का निगमन नहीं करेंगे, तो हाँ, इस वीडियो में आज आप ओम के नियम का निगमन सीखेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा प्यारे भाइयों, बहुत ही आसान तरीके से बारीकी से समझाऊंगा। कोशिश यही रहेगा कि इस वीडियो के बाद आपको जिंदगी में ओम के नियम का सत्यापन करने के लिए दूसरा वीडियो चेक नहीं करना पड़ेगा, ये मेरा वादा है। बस आप थोड़ा सा समय देंगे, दस मिनट, आसानी से आप सीखोगे। सबसे पहले थोड़ा सा हम मान के चलते हैं कि ओम का नियम किसमें होगा प्यारे भाइयों। जब हम जानते हैं कि एक परिपथ लेंगे, ये हमारे पास एक चालक है, मान के चलते हैं ए और बी। इस चालक को हम किसी सेल के माध्यम से जोड़ दिए और यहां कुंजी लगा दिए प्यारे भाइयों। ये अब इसमें हम क्या करेंगे, धारा प्रवाहित करेंगे। धारा प्रवाहित करेंगे तब इसमें प्यारे भाइयों यहां कुछ ना कुछ रुकावट उत्पन्न होगा, उसे हम कहते हैं प्रतिरोध, और इसी प्रतिरोध को निकालेंगे। अब मान लेते हैं कि इस चालक तार की लंबाई स्मॉल एल है और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल ए है, ठीक है ना, चीजें क्लियर है। अब ये पूरा चालक तार है कि प्यारे भाइयों, तो चालक तार पे क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे, और धारा इधर बह रहा है तो इलेक्ट्रॉन का जो दिशा होगा इधर होगा, और यही इलेक्ट्रॉन प्यारे भाइयों पूरा डिनोट करेगा ओम के नियम को। ठीक है, क्लियर है, इतना समझ गए कि आपके पास एक चालक तार है जिसकी लंबाई एल हमने मान लिया, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए मान लिया, और प्रति एकांक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या स्मॉल एन है। अब आप कहोगे मुक्त इलेक्ट्रॉन किसे कहते हैं, तो चूंकि हमने समझाया था आपको पिछले वीडियो में, जैसे मान लीजिए कोई परमाणु है, इस परमाणु का नाभिक है, फिर पहला कोष, दूसरा कोष, तीसरा कोष, फिर चौथा कोष, पांचवा कोष, ऐसे कोषों की संख्या बढ़ती जाती है। तो जो बाहर के इलेक्ट्रॉन होते हैं उतना अट्रैक्शन फोर्स का अनुभव नहीं करते, जिसके कारण से इनकी जो गति होती है बेतरतीबी, तितर बितर ऐसे गति होती है प्यारे भाइयों। तो इन इलेक्ट्रॉनों को हम कहते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन। और जैसे ही यहां पर धारा लगाया जाता है, विभवांतर उत्पन्न किया जाता है चालक के सिरों पर, तो इलेक्ट्रॉन एक निश्चित दिशा में गति करने लगते हैं और इसी इलेक्ट्रॉनों के गति के कारण किसी भी चालक तार पर धारा प्रवाहित होती है। तो मुक्त इलेक्ट्रॉन का मतलब ऐसे इलेक्ट्रॉन जो तितर बितर इधर उधर गति करते रहते हैं, उन्हें हम कहते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन। समझ गए? तो यहां पर माना गया कि प्रति एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या स्मॉल एन है और चालक के सिरों के बीच जो विभवांतर है वो भी है, यानी भी विभवांतर लगाएंगे प्यारे भाइयों तभी तो उस पर धारा बहेगी, और धारा बहेगी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। सब कुछ यहां पर बारीकी से समझेंगे।
तो सर्वप्रथम यहां पर आपको एक चीज मैं बता दूं कि आपने पढ़ा होगा विभव प्रवणता E इक्वल प्यारे भाइयों minus D V upon D R, यानी विभव में परिवर्तन की दर जो है E के बराबर होता है प्यारे भाइयों। तो यदि मैं इसको ऐसा कह दूं कि E बराबर dV के जगह V कर दूं और जो dr है उसकी जगह L कर दूं, बिल्कुल सिंपल। क्यों? क्योंकि प्यारे भाइयों एकांक आयतन मान लिया गया V है ना, V सॉरी एकांक आयतन नहीं मानेंगे, विभवांतर V है और लंबाई कितना L, L पर विभवांतर V है, तब E और V के बीच जो संबंध होगा स्टूडेंट वो हो जाएगा यहां पर E बराबर E बराबर होगा कितना, V अपान L हो जाएगा। इतना क्लियर है? तो आपने माना, मान के चला, माना एक चालक तार है जिसकी लंबाई L है, उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A है, प्रति एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या स्मॉल एन है, तो चालक के सिरों के बीच जो विभवांतर यदि V लगाया जाए तब E बराबर हो जाएगा V अपान L। बेसिक से बारीक है प्यारे भाइयों, थोड़ा सा समय तो लगेगा यार, चाहे आपको थोड़ा सा ज्यादा समय देना पड़ जाए, लेकिन आप इसको बारीकी से समझेंगे। अब मैं यहां पर आपसे कह दूं, यदि जैसे मुक्त इलेक्ट्रॉन प्यारे भाई स्टार्टिंग से यदि गति करना शुरू करते हैं तो प्रारंभ में इनका वेग कितना होगा, जीरो होगा, लेकिन कुछ समय पश्चात इसका वेग कितना हो जाएगा, भी हो जाएगा। वेग कितना हो जाएगा, भी हो जाएगा। सबको पता है कि इलेक्ट्रॉन गति करेंगे तो प्रारंभ में कुछ ना कुछ वेग होगा, इसके बाद बाद में भी इसका कुछ ना कुछ वेग हो जाएगा। तो प्रारंभ वेग u बराबर जीरो मान के चलेंगे और प्यारे भाइयों जो अंतिम वेग है उसको भी मानकर चलेंगे। अब बात करते हैं और दूसरी बात की, जैसे आपके पास यहां पर एक चालक है, चालक तार पर धारा बह रही है, तब यदि मैं कह दूं इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश ई है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश ई है, तो उस पर बल कितना लगेगा, किसी इलेक्ट्रॉन पर बल कितना लगेगा, वो चीज भी बता रहा हूं। चूंकि आपने पढ़ा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर कितना, एकांक आवेश पर लगने वाला बल, तो बल बराबर कितना हो जाता है प्यारे भाइयों, क्यू ई। क्यू क्या है, जहां पर आवेश है। यदि टोटल आवेश की मात्रा ई हो, टोटल आवेश की मात्रा ई हो, यानी मुक्त इलेक्ट्रॉन पर जो है टोटल आवेश कितना हो, ई हो, तो यहां पर F का मान कितना हो जाएगा, F बराबर कितना हो जाएगा, F बराबर E इंटू कैपिटल E, जहां E क्या है, टोटल आवेश है। ठीक है, छोटे छोटे पॉइंट को क्लियर कर रहा हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। तो यहां पर मैं लिख दूं प्रत्येक मुक्त इलेक्ट्रॉन, प्रत्येक मुक्त इलेक्ट्रॉन पर, इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल, लगने वाला बल, वाला बल, तो आप कितना कहोगे, F बराबर E इंटू कैपिटल E, जहां E, जहां E मुक्त इलेक्ट्रॉन का आवेश है, मुक्त इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन का आवेश है, इतना क्लियर हो गया, चीजें क्लियर हो गई प्यारे भाइयों। अच्छा, अब फिर से बेसिक चीज चर्चा करते हैं। आपने पढ़ा न्यूटन के द्वितीय नियम से F बराबर एम ए, F बराबर एम ए। तो यदि मैं कह दूं इलेक्ट्रॉन गति कर रहा है तो उसके वेग में परिवर्तन होता है, तो त्वरण कितना हो जाएगा, F बटे एम होगा कि नहीं होगा? जी हाँ, चीजें क्लियर है। A बराबर F अपान एम हो जाएगा, इतना क्लियर हो गया। तो यदि मैं कह दूं कि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान स्मॉल एम है, तब उस पर इलेक्ट्रॉन का त्वरण कितना होगा, तो A बराबर F अपान एम होगा। तो आपको आगे लिखना है कि यदि मुक्त इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान स्मॉल एम है तब उस पर उत्पन्न त्वरण A बराबर कितना हो जाएगा, F अपान एम। क्लियर। तो F का मान कितना है आपने पढ़ा यहां पर, तो E इंटू E इंटू कितना हो जाएगा यहां पर प्यारे भाइयों, कैपिटल E अपान एम। अच्छा, मैं यदि आपसे कह दूं कैपिटल E का मान V अपान L है, तो आप कह दोगे E इंटू, यहां पर वैल्यू रखना हो ना, V अपान L, नीचे L आ जाएगा तो एम एल हो जाएगा। एक एक चीज आपको क्लियर करना है, ठीक है। श्रांति काल क्या कहलाता है, श्रांति काल क्या कहलाता है प्यारे भाइयों, श्रांति काल है दो क्रमागत टक्करों के बीच लगा हुआ समय श्रांति काल कहलाता है। तो गति के, गति के प्रथम नियम से, प्रथम नियम से, प्रथम नियम से, अच्छा मैं यदि आपसे कह दूं प्रथम नियम कितना होता है, v बराबर u प्लस ए टी। अच्छा, अंतिम वेग तो v है, प्रारंभिक वेग मैंने कहा जीरो हो जाएगा। जब कोई इलेक्ट्रॉन गति नहीं कर रहा तो प्रारंभिक वेग कितना है, जीरो है। अच्छा, ए का मान कितना है प्यारे भाइयों, E V upon M L. अच्छा, टी का मान कितना हो जाएगा, टाउ। टाउ जहां क्या है, जहां टाउ क्या है, श्रांति काल है, श्रांति काल है। श्रांति काल किसे कहते हैं, दो क्रमागत मुक्त इलेक्ट्रॉन के टक्कर के बीच जो समय लगता है उसे श्रांति काल कहते हैं। तो V बराबर कितना आ गया, V बराबर E V tau upon M L. इतना क्लियर है प्यारे भाइयों, E V tau upon M L. अब ये एक वेग के लिए, कभी-कभी कुछ बुक्स में इसे ही हम क्या बोल देते हैं, अनुगमन वेग। लेकिन प्यारे भाइयों अनुगमन वेग जो होता है औसत वेग होता है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो वी डी बराबर कितना हो जाएगा, u प्लस we बटे दो, औसत वेग होता है, तो ये हो जाएगा आपका जीरो, और इस v का मान होता है E V tau upon M L upon two, यानी कुल मिलाकर कितना हो जाएगा, कुल मिलाकर हो जाएगा आपका E V tau upon two M L. ठीक है, यहाँ पे आपका टू है प्यारे भाइयों, तो टू एम एल कर देते हैं, कितना, टू एम एल। इतना क्लियर। ये वी डी आ गया। वी डी क्या है, अनुगमन वेग है। अभी तक में नौ मिनट में आपने भी वी डी निकाला, अनुगमन वेग निकालना है। अभी आपको पूरा ओम का नियम निकालना है। बिल्कुल सिंपल है प्यारे भाइयों, थोड़ा सा वक्त देंगे आप लोग, बिल्कुल सिंपल तरीके से कर पाएंगे। यहां तक आप लोग कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसको मैं बहुत ही कम कराता हूं, लेकिन इस वर्ष कई बच्चों का कमेंट था, लगातार कमेंट आ रहा था, इस कारण मैंने सोचा कि चलो इस क्वेश्चन को भी कंप्लीट करा देता है, करा देते हैं। ओके, चलिए आगे मैं यदि आपसे कह दूं, किंतु आई बराबर N E A V D. अब आप कहोगे ये कहां से आ गया, तो अनुगमन वेग और धारा और धारा घनत्व में संबंध, ये चीज मैंने क्लियर कराया था। अनुगमन वेग और धारा में संबंध, जो कि आप लोगों ने पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा तो प्री, प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। तो आई बराबर कितना हो जाएगा, N E A, V D का मान निकालो। वी डी का मान आपका आया था E V tau upon two M L. इतना क्लियर। यदि इसको कैलकुलेट करो तो एन है प्यारे भाइयों, तो एन तो एन रहेगा, ई से ई गुणा होगा तो ई स्क्वायर हो जाएगा, वी है तो वी रहने दो, वी है तो वी रहने दो, और आपका टाउ है, ठीक है, और ए है, बटे कितना हो जाएगा टू एम एल। इसको और अरेंजमेंट करते हैं, ठीक है, इसको अरेंजमेंट करेंगे तो आपके पास आ जाएगा कितना हो जाएगा प्यारे भाइयों, यहां पर चीजें क्लियर करें तो N E square tau, N E square tau, और यहां पर वी एल को अलग करते हैं बटे टू एम कर देते हैं, ठीक है, और आपका ए है ए बटे एल कर देंगे, और प्यारे भाइयों आपका वी है तो वी कर देंगे। बिल्कुल चिंता नहीं करें, बहुत सिस्टमेटिक तरीके से यहाँ पर कोशिश करेंगे प्यारे भाई। अब भी है इसको इधर ले आए तो आई बटे भी हो जाएगा, आई बटे भी हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा N E square tau upon two M into A upon L. ओम के नियम से भी बटे आई होता है आर, ओम के नियम से जो आर का मान होता है भी बटे आई होता है, ठीक है। तो यदि मैं पक्षांतर कर दूं, इसको नीचे के भाग को ऊपर कर दूं, भी बटे आई कर दूं, तो यहां भी पक्षांतर हो जाएगा, तो ऊपर जाकर टू एम हो जाएगा और एन ई स्क्वायर टाउ हो जाएगा, एल ऊपर जाकर ए नीचे हो जाएगा। इतना क्लियर है प्यारे भाइयों, इतना क्लियर। अब मैं यदि कह दूं कि चूंकि, चूंकि ओम के नियम से, ओम के नियम से, ओम के नियम से, ओम के नियम से भी बटे आई बराबर क्या होता है, आर होता है, इसलिए आर बराबर आपका हो जाएगा two M upon N E square tau, इसके जगह आर रख देंगे, इंटू एल अपान ए। जी हाँ, यही प्रतिरोध का सूत्र आ गया। देखो प्यारे भाई, प्रतिरोध का सूत्र निकल कर आ गया, यही चालक के प्रतिरोध का सूत्र है, यही चालक के प्रतिरोध का सूत्र है, प्रतिरोध का सूत्र है। देखो इम्पॉसिबल चीज भी पॉसिबल हो जाता है जब उसमें थोड़ा सा आप वक्त देते हो, और वक्त देने के कारण प्यारे भाइयों ये आपके सामने प्रस्तुत है और सिंपल तरीके से आप इसको निकाल सकते हो। अब ये प्रतिरोध किन किन पर निर्भर करता है, तो यहां पर डिपेंड करेगा तीन चीजों पर मुख्य रूप से। तीन चीज कौन कौन सा है प्यारे भाइयों? पहला है चालक तार की लंबाई, चालक तार की लंबाई मैं आपको समझा रहा हूं। पहला चालक तार की लंबाई इस पर निर्भर करेगा, दूसरा चालक का क्षेत्रफल, चालक का क्षेत्रफल, दूसरा चालक का क्षेत्रफल, फिर यहां पर एन का मतलब है प्यारे भाइयों मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तीसरा मुख्य रूप से है इलेक्ट्रॉनों की संख्या, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की, की संख्या पर। अब बताओ, कम समय में आपने चीजें सीख लिया ना। अब यदि आपसे कह दूं कि लंबाई जितना अधिक होगा प्रतिरोध होगा, बिल्कुल हाँ। क्षेत्रफल प्यारे भाइयों, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल जितना अधिक होगा उतना प्रतिरोध कम होगा, लेकिन लंबाई बढ़ा दें तो प्रतिरोध बढ़ जाता है। और मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या, मुक्त इलेक्ट्रॉन जितना अधिक होंगे उतना प्रतिरोध कम होगा। विपरीत है ना, विपरीत है। तीन चीजें हैं। फर्स्ट नंबर जो आर प्रोपोर्शनल एल के, second नंबर आर, अ, यहां पर व्युत्क्रम है ए के, और थर्ड नंबर है आर व्युत्क्रम है एन के। व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा है, यानी लंबाई बढ़ाएंगे प्रतिरोध बढ़ेगा, क्षेत्रफल बढ़ाएंगे प्रतिरोध घटेगा, मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ाएंगे प्रतिरोध घटेगा। समझ गए, क्लियर है इतना? तो यदि प्रतिरोध की निर्भरता आ जाए, कभी कभी क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है प्रतिरोध किसे कहते हैं, है ना, प्रतिरोध किसे कहते हैं, प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक। चीजें क्लियर हो गई, उम्मीद है कि ये चीज समझ गए होगे प्यारे भाइयों। और भी आप निकाल सकते हो, मुख्य रूप से तीन में बताया, और एक श्रांतिकाल टाउ पर भी निकाल सकते हैं, टाउ पर, इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान पर। यदि मैं कह दूं कि फोर्थ कंडीशन, तो प्रतिरोध प्रोपोर्शनल टाउ की, यानी व्युत्क्रम है, ठीक है। और फिफ्थ कंडीशन में कह दूं तो प्रतिरोध प्रोपोर्शनल स्मॉल है, ऐसा भी कर सकते हो। सब समझा रहा हूं मैं आपको कि ओम किन किन कारकों पर निर्भर करता है, बिल्कुल सिंपल है। और प्रतिरोध का व्युत्क्रम ही वैद्युत चालकत्व कहलाता है। चीजें क्लियर है, उम्मीद करता हूं ओम का नियम कैसे निकालना है, कैसे आर का मान गणना करना है, वो आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है प्यारे भाइयों, चलिए स्क्रीनशॉट ले लें फटाफट। आपके बुक्स में भी रहता है ओम के नियम का निगमन, लेकिन आप लोग समझ नहीं पाते हो। और आज के इस वीडियो में आशा और उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। स्क्रीनशॉट ले लो और लिख लो, नोट डाउन कर लो। और हाँ प्यारे भाई, उसका बेहतरीन नोट्स लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट करें, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर। ठीक है, हंड्रेड रुपए में नोट्स दिया जाता है, बेहतरीन ढंग से आपको नोट्स लेना है तो कंटेक्ट कर सकते हैं। तो तीन चार कारकों पर निर्भर करता है, तो इसकी निर्भरता के बारे में हम अगली वीडियो में चर्चा करेंगे और कुछ विशेष रूप से, ताकि आप लोग अच्छे से समझ सकें। ठीक है, तो प्रतिरोध क्या है, प्रतिरोध की विमीय सूत्र, प्रतिरोध का मात्रक और इसकी निर्भरता अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। आज का टॉपिक था प्रतिरोध का फार्मूला कैसे निकालना। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आए तो लाइक करके जाइएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।